मैं हूं नफीसा खान और आप देख रहे हैं Boldsky. दोस्तों, तांबे के बर्तनों का इस्तेमाल सदियों से होता आ रहा है, लेकिन इसे यूज़ करते समय बहुत सावधानी रखने की ज़रूरत होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ फूड्स इसमें रखने से तांबे में केमिकल रिएक्शन होता है और ये रिएक्शन कई बार शरीर के लिए बहुत घातक साबित हो सकता है। जी हाँ, ज़्यादातर लोग तांबे के बर्तन के फ़ायदों के बारे में जानते हैं, लेकिन उसके नुकसान के बारे में वो नहीं जानते। वैसे तांबे में सूखी चीज़ें रखने से नुकसान नहीं होता, लेकिन कुछ खास तरह की चीज़ें नुकसानदायक बन जाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि तांबे में Copper होता है जो कुछ चीज़ों के साथ मिलकर रिएक्ट करने लगता है। ऐसे में फूड पॉइजनिंग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जी हाँ, तांबे के बर्तन में अगर आप अचार रखते हैं तो इसमें मौजूद सिरका मेटल के साथ मिल जाता है और बाद में जब आप ये अचार यूज़ करते हैं तो बॉडी में फूड पॉइजनिंग हो सकती है। वहीं अगर नींबू के रस को आप तांबे के बर्तन में रखते हैं तो इस रस में मौजूद एसिड तांबे के साथ मिलकर रिएक्ट करता है। इससे एसिडिटी या पेट में दर्द जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। इसके अलावा दही में मौजूद तत्व तांबे के साथ रिएक्ट करते हैं, जिस वजह से फूड पॉइजनिंग का खतरा बढ़ सकता है। इसीलिए इस चीज़ का हमेशा ख्याल रखें कि तांबे के बर्तन में किसी भी तरह के खट्टे फल ना रखें, क्योंकि इसकी वजह से फूड पॉइजनिंग का ख़तरा बढ़ जाता है। इसके अलावा सेब, अमरूद, अनार या पाइनएप्पल जैसी चीज़ें भी तांबे के बर्तन में बिल्कुल भी नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपको उल्टी आ सकती है, चक्कर आ सकते हैं या फिर घबराहट जैसी प्रॉब्लम भी हो सकती है। इसके अलावा इस चीज़ का भी ख़ास ख्याल रखें कि दूध गर्म हो या ठंडा, किसी भी रूप में तांबे में आपको नहीं रखना चाहिए। ये भी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। तो अब तो आप जान गए ना कि आपको तांबे में किस तरह की चीज़ें नहीं रखनी हैं। उम्मीद करते हैं इस बात का ख्याल करते हुए ही आप तांबे में कोई भी चीज़ रखेंगे। वैसे हाँ, तांबे में रखा पानी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसे आप बिना किसी सोच विचार के इस्तेमाल कर सकते हैं। पर इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें कि पानी में किसी भी तरह का कोई लिक्विड ना मिला हो, क्योंकि इससे उसके रिएक्शन का ख़तरा बढ़ सकता है। इसी खास जानकारी के साथ दीजिए हमें इजाज़त। बहुत जल्द मिलेंगे। फिलहाल अभी के लिए Boldsky पर बस इतना ही।